जाम्या में इसलामिय उनिवर्स्टी से अगर आप B.T.E.C. या B.R. कोर्स करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है देखना तीन चीज़े हम इसमें डिस्कस करेंगे या तीन चीज़े मैं कहूँ जानने के लिए इंपॉर्टेंट है सबसे पहरी चीज़ कि इस साल चेंजिस क्या क्या हुए हैं दूसरी चीज़ कौन से प्रोग्राम्स आफर होते हैं और तीसरी चीज़ फॉर्म भरने की डेट क्या है तो प्रोसेस के अगर बात करूँ तो अभी तक जामिया में ऑफलाइन फॉर्म भी एकसेप्ट करते थे पर इस साल से फॉर्म सिर्फ ऑनलाइन एकसेप्ट करेंगे पहली दूसरी चीज़ आपका JEE फॉर्म भरना बहुत इंपॉर्टेंट है जामिया के फॉर्म भरने के टाइम का आपको JEE का एप्लिकेशन नंबर फॉर्म भरना होगा तभी आपका फॉर्म एकसेप्ट होगा अब जानते हैं कि ये कौन-कौन से कोर्सेज ओफर करते हैं तो बीटेक के लिए चार कोर्सेज जामिया ओफर करता है Civil Engineering, Computer Engineering, Electrical, Electronics और Communication और Mechanical Engineering के चार कोर्सेज हैं जो चार साल का बीटेक प्रोग्राम ओफर करते हैं बी आर्ट के दो प्रोग्राम जामिया में ओफर करते हैं और ये पांस साल का कोर्स होता है अब बताती है कि फॉर्म आप कब तक भर सकते हैं तो 25 दिसंबर से साथ मार्ज तक अब कभी भी जामिया का ओनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं तो तीन चीज़े इंपॉर्टन मैंने आपको बता ही पहले चीज़ चेंज इन प्रोसेस ऑफ एप्लिकेशन ओनलाइन फॉर्म बरना पड़ेगा और ये ही का एप्लिकेशन नमबर डालना जरूरी है बीटेक के लिए 4 प्रोग्याम है और फॉर्म की देट है 25 दिसम्बर से 7 मार्ज तक एक और चीज़ जो इंपॉर्टन है वो है बी आर के लिए पेपर 2 जेए का रहता है और बीटेक के लिए पेपर 1 अगले वीडियों मैं आपको बताऊंगा जामिया के एंटरेंस एक्जाम के बारे में और बाकी कौनसे वोर्से जामिया में अच्छे हैं उनके बारे में थैंक्स पो वाचिंग इस वीडियो